असलाम लेकुम आज मैं आपको गाजर के जूस के बारे में बताऊंगी गाजर का जूस हमारी सहत के लिए बहुत फाइदा मत है आज कल गाजर का सीजन आम है और मार्किट में गाजरें आम पाई जाती है गाजर से सबजी भी बनाई जाती है और इससे हलवा भी बनाया जाता जो के हमारी सहत के लिए बहुत फाइदा मन्द है आज मैं आपको गाजर के जूस के फाइदे बताऊंगी गाजर में विटमिन A, B, C, पुटाशियम, फाइगर, मैगनेशियम, कैल्शियम की कसीर मिक्तार पाई जाती है गाजर का जूस हमारी सहत के लिए बहुत मुफीद है इसमें कैंसर के खिलाफ जो हैं उच्छज़ा ऐसे पाई जाते हैं जो कि हमें कैंसर से बचाते हैं और ये मेदे के कैंसर से बचाता है फेपड़ों की बिमारियों के लिए बहुत फाइदा मन्द है गाजर का जूस जिगर की भी सफाई करता है गाजर के जूस में अगर माल्टे और मसम्मी को मिला कर पिया जाए तो ये बहुत फाइदा मन्द है इसमें अदरक और दारचीनी भी साथ मिलाकर इसका जूस बनाया जाए तो भी हमारी सhभ50 नुख बहुत मफीद है गाजल के जूस के आईजन और विटामिन E बहुत ज्यादा मिकदार में पाया जाता है जो के हमारी सेथ के लिए बहुत मफीद है और यह विटामन जो है ए हमारी बिनाई को तेज करता है और नज़र की कमजोरी को दूर Municipal करता है इसको अनरजी ड्रिंक भी कहा जाता है और यह जिसम में कुवत मदाफ़त को बढ़ाता है गाजर का जूस हमारी स्किन के लिए भी बहुत मफीद है इसको पीने से स्किन तरो ताजा और चमकदार नजर आती है और स्किन की प्राबलम्स खतम होती है और चेहरे पर गुलो आता है गाजर का जूस वजन कम करने के लिए भी बहुत मफीद है इसमें कॉलोरीस चुके कम मिकदार में होती है इसलिए यह वजन को बढ़ने नहीं देता गाजर के जूस में केरेटन का मदा पाया जाता है जो के हमारे दुमाग के लिए बहुत फाइदा मद है गाजर के जूस में विटमिन A और C की काफी मिकदार है जो के हमारी सिहत के लिए बहुत मफीद है गाजर के जूस को सुबा पीना और जाजा दुपहर को पीना चाहिए तब ये ज़्यादा फाइदा मन्द होता है गाजर का जूस पीने से नजर की कमजोरी खतम हो जाती है खोन की कमी दूर होती है बलड प्रेशर कंट्रोल में रहता है गाजर का जूस हमारे क्लास्टरॉल को भी कंट्रोल में रखता है गाजर का जूस पीने से जिस समय सूजन, वरम और असाबी कमजोरी खतम होती है इसलिए हमें चाहिए कि आजकल गाजर का जूस का एक गलास रोजाना पीए और कोका कोला और दूसरी कोल ड्रिंक्स की जगा गाजर के जूस को अगर पीए तो इसका फाइदा भी ज्यादा है क्योंकि ये नैचरल है इसलिए इसको पीए और अवसे हितमन रहें हमारी सेहत इसमें बहुत ज़्यादा सेहत का राज पोशीता है तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि इस मौसम में रोजाना गाजर के जूस को इस्तमाल किया जाए और सिहतमन रहा जाए